Jai Hind Dosto, स्वागत है आपका Defence classes पर। दोस्तों आज हम NAVY AIRFORCE exam के लिए Ray optics के कुछ Questions practice करेंगे। Questions सारे कॉन्सेप्ट बेस पर हैं और सारे के सारे Questions जो हैं लास्ट NDA exam में आए हुए Questions हैं। मोस्टली Questions वही हैं लिए मैंने इसमें जो NDA exam में पूछे गए। ठीक है, तो चलिए शुरू करते हैं। उससे पहले यदि आपने अभी तक चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लें। ठीक है, चलिए शुरू करते हैं। हमारा आज का पहला प्रश्न है, अवतल दर्पण के मुख्य फोकस और ध्रुव के बीच वस्तु रखी जाती है तो उससे बनने वाले प्रतिबिंब के संबंध में कौन सा कथन सही नहीं होगा। ठीक है, आपके ऑप्शन है प्रतिबिंब आभासी होगा, बी प्रतिबिंब बड़ा या आवर्धित होगा, सी प्रतिबिंब अनंत पर बनेगा, डी प्रतिबिंब सीधा बनेगा। तो दोस्तों इसका राइट आंसर होगा वो होगा ऑप्शन सी, प्रतिबिंब अनंत पर बनेगा। मतलब ये स्टेटमेंट जो है गलत है इसमें। जब आपको पता होगा जब अवतल दर्पण में, ठीक है, वस्तु ध्रुव पी और एफ के बीच में रखी जाती है तो उसका जो इमेज है दर्पण के पीछे बनता है। ठीक है, सीधा बनेगा, ठीक है, आभासी बनेगा और हमेशा बड़ा बनेगा, ये बात ध्यान रखना। बाकी सारी कंडीशनों में इसकी जो इमेज है वो वास्तविक बनती है। नेक्स्ट देखते हैं। नेक्स्ट है हमारा, प्रकाश आँख में जिस पतली झिल्ली से होकर गुजरता है उसे कहते हैं। आपके ऑप्शन है रेटिना, कॉर्निया, पिपुल्स, आयरिस। तो इसका जो आंसर होगा वो होगा कॉर्निया। आपको पता होगा कॉर्निया जो है इससे होकर आँख में प्रकाश जो है प्रवेश करता है। ठीक है, और कॉर्निया को आँख की खिड़की बोलते हैं और नेत्रदान में हमेशा कॉर्निया को ही दान दिया जाता है। ठीक है, और कॉर्निया में विटामिन ए की कमी से जीरोथैल्मिया नामक रोग हो जाता है जिसमें मनुष्य अंधा हो जाता है। ठीक है, जिसके लिए डॉक्टर गोल्डन राइस खाने के लिए सजेस्ट करते हैं। और रेटिना, रेटिना जो है वस्तु की इमेज रेटिना में बनती है और ये इमेज जो है वर्चुअल और उल्टी बनती है, ध्यान रखना। ठीक है, वर्चुअल इमेज बनती है हमेशा आँख के रेटिना पे। ठीक है, और आयरिस ये जो है प्रकाश को नियंत्रित करता है। आयरिस के अंदर ही एक छिद्र होता है जिसे हम पिपुल्स या नेत्र तारा या पुतली बोलते हैं। ठीक है, तो इसका जो राइट आंसर होगा वो होगा बी, कॉर्निया। नेक्स्ट प्रश्न है हमारा, पानी के अंदर रखा नींबू कांच के टम्बलर से देखने पर बड़ा दिखाई देता है, इसका कारण है। आपके ऑप्शन है प्रकाश का परावर्तन, प्रकाश का प्रकीर्णन, प्रकाश का अपवर्तन और प्रकाश का ध्रुवण। तो दोस्तों इसका जो राइट आंसर होगा वो होगा प्रकाश का अपवर्तन। ठीक है, प्रकाश का अपवर्तन क्योंकि माध्यम बदल जाता है, एक माध्यम से दूसरे माध्यम में प्रकाश जाती है। ठीक है, इस वजह से। नेक्स्ट देखते हैं। नेक्स्ट है, गोलीय दर्पण की वक्रता त्रिज्या आर और फोकस दूरी एफ के लिए कौन सा संबंध सही है? आपके ऑप्शन दे रखे हैं। ऑप्शन ए आर बराबर एफ, बी आर बराबर टू एफ, सी आर बराबर थ्री एफ और डी आर बराबर फोर एफ। इसका जो राइट आंसर रहेगा वो रहेगा ऑप्शन बी आर बराबर टू एफ। आपको पता है जो फोकस दूरी एफ होती है वक्रता त्रिज्या की आधी होती है, ठीक है, ये फॉर्मूला रहता है। नेक्स्ट क्वेश्चन फाइव है हमारा, प्रकाश किरणों के संबंध में निम्नलिखित में से कौन सा कथन सही नहीं है? ठीक है, पहला है प्रकाश भिन्न भिन्न माध्यम में भिन्न भिन्न चाल से गमन करता है, ये बात एकदम सही है। प्रकाश की चाल अलग अलग माध्यम में अलग अलग होती है, पानी में अलग, कांच में अलग, वायु में अलग, ठीक है, ये बात तो सही है। नेक्स्ट है बी, प्रकाश वायु में लगभग 300 मिलियन मीटर प्रति सेकंड की चाल से गमन करता है, ये भी सही है, क्योंकि एक मिलियन बराबर होता है ten to the power six, एक मिलियन में दस लाख होता है, ठीक है, तो तीन सौ गुणा दस की पावर सिक्स हो गया तीन गुणा दस की घात आठ मीटर पर सेकंड, ये भी ठीक है। नेक्स्ट है प्रकाश जैसे ही जल की सतह त्याग करता है और वायु में प्रवेश करता है तो उसकी चाल धीमी हो जाती है। ये देखते हैं, आपको पता होगा म्यू का मान जो रहता है गिलास के लिए रहता है वन पॉइंट फाइव, ठीक है, और म्यू का मान वाटर के लिए रहता है वन पॉइंट थ्री और म्यू का मान वायु के लिए रहता है वन। ये याद रखना, बहुत ज़्यादा काम देगा आपको। तो ये बोल रहा है प्रकाश जल की सतह त्याग कर कर वायु में जाता है, ठीक है, मतलब जल में इसका मान वन पॉइंट थ्री है और वायु में जा रहा है मतलब वन, ठीक है। तो आपने एक संबंध पढ़ा होगा, म्यू प्रोपोर्शनल होता है वन अपॉन वी, तो हमारा मतलब अपवर्तनांक कम हो रहा है तो चाल बढ़ेगी, ठीक है, लेकिन यहाँ बोल रहा है चाल धीमी हो जाती है, तो इसका मतलब ये स्टेटमेंट गलत है, सी। तो इसका आंसर जो होगा वो सी होगा। नेक्स्ट देख लेते हैं, प्रकाश जैसे ही कांच की सतह त्याग करता है तो वायु में प्रवेश करता है तो इसकी चाल बढ़ जाती है, ठीक है, जो मैंने बताया था उसी के अकॉर्डिंग है ये, ये भी। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा सिक्स, निम्नलिखित में प्रकाश, प्रकाश के प्राथमिक रंग कौन से हैं? तो आपको याद रखना है इसके लिए एक आ, जैसे आर सी बी पढ़ते वो पढ़ते हो ना आप, आर आर बी सी, तो उसी से याद कर लेना आप, आर आर जी बी, ठीक है, red green sorry red green और ब्लू, तो नीला लाल और हरा, बी इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट देखते हैं सेवन, यदि प्रकाश किरण विरल माध्यम से सघन माध्यम में शून्य आपतन कोण पर प्रवेश करती है तो वह ऑप्शन ए वापस परावर्तित होगी, बी सीधी जाएगी और सी है दाईं ओर मुड़ेगी और डी पैंतालीस डिग्री पर झुकेगी। तो दोस्तों जब भी जो है प्रकाश की किरण विरल माध्यम से सघन माध्यम में जाती है, जैसे ये इसी जीरो डिग्री पर आएगी प्रकाश की किरण, तो ये जो है सीधी चली जाएगी हमेशा। तो इसका जो राइट आंसर होगा वो होगा ऑप्शन बी। अगर परावर्तन की जगह, सॉरी यहाँ पे अपवर्तन की जगह अगर यहाँ पे परावर्तन होता, ठीक है, तो परावर्तन में सीधी आती जीरो डिग्री पे और वापस हो जाती सीधी, ठीक है, जीरो डिग्री पे ही, क्योंकि आई बराबर जीरो हो जाता तो आर बराबर भी जीरो हो जाता। पर यहाँ पे जो है विरल माध्यम से सघन माध्यम बोल रहा है ना, तो इससे पता चल रहा है कि यहाँ पे जो है अपवर्तन हो रहा है, ध्यान रखना ये। नेक्स्ट देखते हैं क्वेश्चन एट, हम समतल दर्पण में जो प्रतिबिंब देखते हैं वह वास्तविक होता है, इसलिए उसकी फ़ोटो खींची जा सकती है, आभासी होता है और बिंब की तुलना में अधिक निकट होता है। सी आभासी होता है और पास उल्टा होता है। डी वास्तविक होता है किंतु उसकी फ़ोटो नहीं खींची जा सकती। तो इसका जो राइट आंसर रहेगा वो रहेगा ऑप्शन सी, समतल दर्पण हमेशा आभासी पास उल्टा इमेज बनाता है, ठीक है। नेक्स्ट है नाइन, तारों का टिमटिमाना किस कारण होता है? आपके ऑप्शन है तारों के प्रकाश की विशिष्ट आवृत्ति के कारण, बी महासागरों की सतह से तारों के प्रकाश के परावर्तन के कारण, और सी तारों के प्रकाश के वायुमंडलीय अपवर्तन के कारण, और डी पृथ्वी के चुंबकीय क्षेत्र के कारण। तो ये अपवर्तन के कारण होता है, ठीक है। तो इसका आंसर होगा option, right answer option C. Next ten है, एक वर्णीय प्रकाश का एक पुंज एक सघन माध्यम से विरल माध्यम में जाता है, इसके फलस्वरूप सघन से विरल में जा रहा है, ठीक है। मतलब आप सघन से, सघन का मतलब हो गया ये जो किरण है कांच या पानी से वायु में जा रही है, ठीक है, कांच या पानी से, तो म्यू प्रोपोर्शनल होता है वन अपॉन वी, ठीक है। तो हमारा कांच से वायु, कांच से वायु में जाने पर अपवर्तनांक कम होगा, तो हमारी जो चाल है वह बढ़ेगी। तो इसका जो राइट आंसर रहेगा वो रहेगा ऑप्शन ए, ठीक है। नेक्स्ट, वस्तु से बड़े आकार का काल्पनिक प्रतिबिंब बनाया जा सकता है। वस्तु से बड़े आकार का, ठीक है, वो भी काल्पनिक प्रतिबिंब, तो ये केवल अवतल दर्पण में बनता है, क्योंकि उत्तल दर्पण में काल्पनिक तो बनता है लेकिन छोटा बनता है। वो बोल रहा है वस्तु से बड़े आकार का प्रतिबिंब, ठीक है। तो इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन बी। नेक्स्ट, अभिसारी लेंस होता है जो किरणें एकत्रित करता है, किरणें फैलाता है, वास्तविक प्रतिबिंब बनाता है, काल्पनिक प्रतिबिंब बनाता है। आपको पता है जो अभिसारी होता है वो जो है किरणों को एकत्रित करता है हमेशा, ठीक है। जो उत्तल लेंस होता है वो अभिसारी होता है। नेक्स्ट, किसी प्रिज्म के लिए विचलन कोण अधिकतम होगा? लाल रंग के लिए, बैंगनी के लिए, नीले रंग के लिए, हरे रंग के लिए। तो आपको पता होगा शायद ये इसका आंसर ऑप्शन बी, बैंगनी रंग के लिए। नेक्स्ट फोर्टीन, सूक्ष्मदर्शी के अभिदर्शक की फोकस दूरी होती है नेत्रिका की फोकस दूरी से अधिक, नेत्रिका की फोकस दूरी से कम, नेत्रिका की फोकस दूरी के बराबर और स्वैच्छिक। तो दोस्तों इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन ऑप्शन बी, नेत्रिका की फोकस दूरी से कम। जो सूक्ष्मदर्शी होती है उसमें हमेशा नेत्र के पास में बड़ा उत्तल लेंस लगाते हैं और जहाँ ऑब्जेक्ट रखा जाता है वहाँ छोटा उत्तल लेंस लगाते हैं। दो उत्तल लेंस यूज करते हैं इसमें, ठीक है। तो जाहिर सी बात है इसकी फोकस दूरी अधिक होगी, बड़ा लेंस है, इसकी फोकस दूरी कम होगी, आँख के पास है उसकी फोकस दूरी अधिक होगी, ठीक है। इस वजह से इसका आंसर होगा बी। क्वेश्चन फिफ्टीन, किस रोग के निवारण के लिए उत्तल लेंस का प्रयोग किया जाता है? मायोपिया, हाइपरमेट सॉरी हाइपरमेट्रोपिया, दृष्टि वैषम्य, जरा दूरदृष्टि। तो इसका आंसर होगा, राइट आंसर होगा वो होगा मायोपिया, ठीक है। पता होगा शायद, इजी क्वेश्चन है काफ़ी। क्वेश्चन सिक्सटीन काफ़ी अच्छा क्वेश्चन है। जब कोई वस्तु मुख्य अक्ष के वक्रता केंद्र पर रखी हो तो उसका आवर्धन होगा। आपको पता है जब वस्तु वक्रता केंद्र पर रखी जाती है, ठीक है, तो उसका प्रतिबिंब जितनी वस्तु की ऑब्जेक्ट जितना मुख्य अक्ष पर सॉरी वस्तु की लंबाई जितनी होती है उसका ऑब्जेक्ट भी उतना ही बनता है। तो हमें पता है एम बराबर होता है वस्तु की लंबाई बटे सॉरी प्रतिबिंब की लंबाई बटे वस्तु की लंबाई। वस्तु की लंबाई जैसे हमने एक्स मानी और प्रतिबिंब की लंबाई भी एक्स बनेगी, सब दोनों जो है लेंथ बराबर हो जाएगी, तो ये कट के एक आ जाएगा। तो हमारा आंसर जो रहेगा ऑप्शन सी, एम बराबर वन। नेक्स्ट देखते हैं, जल तथा वायु के क्रांतिक कोण सी में संबंध है। यदि पानी के लिए अपवर्तनांक 1.33, कांच के लिए अपवर्तनांक 1.5। आपको इसके लिए एक संबंध पता होना चाहिए, म्यू बराबर होता है वन अपॉन साइन सी, ठीक है, जिसका अपवर्तनांक ज़्यादा उसका क्रांतिक कोण कम। देख लेते हैं, कांच के लिए अपवर्तनांक है 1.5, मतलब कांच का अपवर्तनांक ज़्यादा है तो कांच का जो है क्रांतिक कोण सी कम होगा। तो देखते हैं, आ, ये इसका राइट आंसर रहेगा option B, sorry option A, क्योंकि पानी के लिए अपवर्तनांक कम है तो इसका क्रांतिक कोण ज़्यादा होगा, ऑप्शन ए इसका राइट आंसर होगा। नेक्स्ट है एटीन, एक समतल दर्पण पाँच सेंटीमीटर प्रति सेकंड की दर से आपके निकट आ रहा है, आप उसमें अपना प्रतिबिंब देख सकते हैं। आपको प्रतिबिंब आपकी आ, आपका प्रतिबिंब आपकी ओर किस चाल से आएगा, तो आपको पता होना चाहिए। कोई समतल दर्पण है, ठीक है, आप यहाँ पर हो, अगर आप स्थिर हो, कांस्टेंट हो और दर्पण आपकी स्पीड आपकी तरफ वी चाल से आ रहा है तो आपकी जो इमेज है वो आपकी तरफ टू वी चाल से आएगी, ठीक है। तो ये कितना है, पाँच, पाँच दूनी दस, तो इसका आंसर होगा ए, दस सेंटीमीटर। नेक्स्ट देखते हैं, ये भी काफ़ी अच्छा है क्वेश्चन है, निम्नलिखित में असत्य कथन है।
ए पहला है वायु में प्रकाश का वेग 300 मिलियन मीटर पर सेकंड होता है, ठीक है। दूसरा है निर्वात में प्रकाश का वेग 3 लाख किलोमीटर पर सेकंड। सी है कांच में प्रकाश का वेग 200 मिलियन मीटर पर सेकंड। और डी है पानी में प्रकाश का वेग 2.25 मिलियन मीटर पर सेकंड। तो इसका जो राइट आंसर रहेगा वो रहेगा ऑप्शन डी, क्योंकि मैंने अभी आपको बताया था 300 मिलियन पर सेकंड एक मिलियन बराबर होता है टेन टू द पावर सिक्स, ठीक है। इसको सॉल्व कर लेना। तो कांच में जो है प्रकाश का वेग होता है दो गुणा दस की घात आठ, ठीक है, और पानी में होता है two point two five into ten to the power eight. तो इसका जो इसमें असत्य कथन ये है, ठीक है। नेक्स्ट ट्वेंटी प्लस दस डायोप्टर तथा माइनस दस डायोप्टर क्षमता वाले दो पतले लेंस संपर्क में रखें, इस सहयोग की फोकस दूरी क्या होगी? तो आपको पता है फोकस दूरी इसके सहयोग की एफ बराबर one upon P, plus ten और माइनस टेन मतलब पी हो जाएगा जीरो, तो वन अपॉन जीरो क्या हो जाएगा इनफाइनाइट। तो सी इसका राइट आंसर होगा। दोस्तों आपको video कैसा लगा कमेंट करके ज़रूर बताएं, ठीक है। अगर आपको इस video की पीडीएफ चाहिए तो हमारे नीचे डिस्क्रिप्शन में टेलीग्राम ग्रुप दे रखा है, उसमें ज्वाइन करें, ठीक है। और अगर आपका कोई क्वेरी हो, आपको सॉल्यूशन चाहिए किसी का, ठीक है, तो कमेंट करें उस क्वेश्चंस का पूरी डिटेल्स, और मैं अपने ग्रुप में उसको बता दूंगा आपको, ठीक है। Thank you so much.